Question. Question says consider the situation shown in figure. Both the pulleys and the string are light and the surfaces are frictionless. पहला पार्ट है सवाल का, हमें बताना है find the acceleration of, uh, mass m। Second part है find the tension in the string और थर्ड पार्ट है calculate the force exerted by the clamp on the pulley A, uh, as shown in the figure. Now, uh, अपना जो सिचुएशन है वो कुछ ऐसे बनी हुई है कि ये आपका टेबल, उस टेबल पे ये पुली है और यहाँ पे आपका एक मास एम ऐसे लटका हुआ है और यहाँ पे एक आपका मास है टू एम और उसको हमने डायरेक्ट ऐसे नहीं लगाया, उसको ऐसे लगा रखा है कि यहाँ पे आपकी एक ये पुली, आ, नहीं, ये जो लगा हुआ है ये, हाँ, और ये पुली पे ऐसे लटका हुआ है और ये आपका फिक्स्ड एंड है और ये एंड आपका ऐसे कनेक्टेड है। नाउ हमें बताना है, आ, इसका एक्सेलेरेशन क्या होएगा। लेट से ये नीचे जा रहा है तो इसका एक्सेलेरेशन ए है, इस रस्सी में टेंशन क्या होएगी और ये जो आपकी टेबल पे, आ, नॉर्मल रिएक्शन आ रहा है वो कितना होएगा। ये तीन चीज़ें हमें यहाँ पे बतानी है। आ, सिंपल सा एफ बी डी बना के सॉल्व करेंगे तो अपना सवाल सॉल्व हो जाएगा। आ, सो पहले इस ब्लॉक एम का अगर हम, आ, एफ बी डी बनाएं तो इस पे नीचे फोर्स लग रहा है आपका एम जी, ऊपर फोर्स लग रही है आपकी टेंशन और नीचे आपका एक्सेलेरेशन ए है। हम इक्वेशन लिख रहे हैं F net is equal to M A. So इसके ऊपर नेट फोर्स है, नीचे जा रहा है तो इसकी इक्वेशन हो गई आपकी M G minus T will be equal to M A, आपकी इक्वेशन बना गई। इस वाले ब्लॉक की अगर हम बात करेंगे, टू एम वाला जो आपका ब्लॉक है, तो इस टू एम वाले ब्लॉक में ऐसा है कि इसमें नीचे एम जी, इसका एम जी लग रहा है, ऊपर नॉर्मल लग रहा है, लेकिन वो किसी भी तरह से ना तो मोशन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं ना उसको रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, तो उनको हम इग्नोर करेंगे। यहाँ पे हम सिर्फ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इसका एफ बी डी बना के, आ, उसके फोर्सेज लिखेंगे। तो ये आपका टू एम का मास है और यहाँ पे आपका फोर्स लग रहा है टू टी और यहाँ पे आपका, अ, ए एक्सेलेरेशन है इसका, ठीक है। सो इसका एक्सेलेरेशन मान लो हम वन कहते हैं, इसका ए टू कहते हैं, तो इसका एक्सेलेरेशन, अ, ए टू हो गया, ठीक है। सो यहाँ पे ए वन और ए टू लिख लेते हैं। सो ये आपका ब्लॉक इस तरफ से जा रहा है ऐसे। नाउ यहाँ पे अगर हम कंस्ट्रेंट मोशन की, अच्छा इसकी इक्वेशन अगर लिखेंगे तो इसकी इक्वेशन हो जाएगी आपकी टू टी, अ, इस डायरेक्शन में सिर्फ एक फोर्स है, will be equal to two M A two, ये आपकी सेकेंड इक्वेशन हो गई। नाउ यहाँ पे अगर देखेंगे तो हमारे तीन वेरिएबल हैं, तो एक टी वेरिएबल है, ए वन और ए टू, ये दो अलग-अलग वेरिएबल हैं। दो इक्वेशन से हम तीन वेरिएबल सॉल्व नहीं कर सकते हैं, हमें यहाँ पे एक थर्ड कंडीशन चाहिए और वो थर्ड कंडीशन हम अपनी आएगी कंस्ट्रेंट मोशन से। कंस्ट्रेंट मोशन ऑलरेडी हम थ्योरी में कवर कर चुके हैं, बट एक बार मैं क्विकली रिकैप कर देता हूँ। तो अगर यहाँ पे इसको ऐसे मान लो कि ये मान लो एक सेंटीमीटर, अ, नीचे सरका है, नाउ ये अगर एक सेंटीमीटर नीचे आई है तो इसका मतलब ये है कि ये वाली रस्सी जो है तो ये वाली पूरी चीज़ आपकी, अ, ये हाफ सेंटीमीटर आगे आई होगी, ठीक है। हाफ सेंटीमीटर क्यों? तो ये एक सेंटीमीटर नीचे सरकी है तो आधा इसने कंट्रीब्यूट किया, आधा इसने कंट्रीब्यूट किया। सिंपल सा इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पे इन दोनों के बीच में कंस्ट्रेंट की इक्वेशन लिख सकते हैं कि इसका जो एक्सेलेरेशन ए टू है, so A two will be equal to A one by two. तो जो भी इसका एक्सेलेरेशन ये ए वन है ये उसका हाफ होएगा, ठीक है। सो ये अपनी इक्वेशन, थर्ड इक्वेशन ये बन गई।
सो, अब यहाँ पे हमें एक्सेलेरेशन और टेंशन दोनों बतानी है। सो, पहले टेंशन अगर निकालनी हो तो ये M A one A two की वैल्यू यहाँ डाल देते हैं। नाउ ये वाली वैल्यू अगर हम इसमें इंसर्ट कर देंगे तो अपनी ये सेकंड इक्वेशन है ये बन जाएगी two T will be equal to two M multiplied by A one by two और ये आपका कैंसिल हो जाएगा। सो ये इक्वेशन बनी two T is equal to ये आ गया आपका एम ए वन, ये आपकी थर्ड इक्वेशन, फोर्थ इक्वेशन हो गई, ठीक है। सो अगर हम ये आपका right hand side M A one है, ये आपका एम ए वन है, इन दोनों को इक्वेट कर दें, सो इसका मतलब ये हो गया, हम यहाँ पे कह रहे हैं फ्रॉम इक्वेशन वन एंड फोर, इसको और इसको इक्वेट कर देंगे तो ये आ गया आपका M G minus T will be equal to two T, which implies tension जो है उसकी वैल्यू आ गई एम जी डिवाइडेड बाय थ्री, तो ये आपकी टेंशन की वैल्यू आ गई। नाउ ये वैल्यू अगर हम यहाँ रख देंगे तो अपनी ए वन की वैल्यू आ जाएगी। सो ये वैल्यू अगर हम यहाँ रखें तो ए वन ए टू आ जाएगा अपना। सो यहाँ पे हमने रखा, ये आ गया आपका टू टी का मतलब M G by three will be equal to M A one, which implies A one जो है वो आपका हो गया two by three G, alright. A two हालांकि पूछा नहीं है इसका एक्सेलेरेशन, बट अगर हम वो भी निकालना चाहें तो ए टू जो ये आएगा that is equal to A one by two, तो ये हो गया आपका G by three. Now last part इस इक्वेशन का है जहाँ पे हमें ये नॉर्मल फोर्स कितना होएगा, ये पुलिस पे कितना फोर्स लगा रही है ये हमें बताना है। नाउ इसको अगर हम यहाँ पे इसका एफ बी डी बनाए पुली का, सो इसका एफ बी डी ऐसे हो सकता है कि यहाँ पे आपका टेंशन टी लग रहा है और यहाँ पे ये पुली आपकी ऐसे करके टी फोर्स इधर लगा रही है और जो नॉर्मल रिएक्शन आएगा आपका so that will be equal to T root two, इन दोनों का रिजल्टेंट हो जाएगा। So that will be our final answer. और इसमें अगर टी की वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे सो आपका जो नॉर्मल फोर्स आ जाएगा so that will be equal to under root two, ये आ गया आपका M G by three. So that will be our final answer for this particular problem.